Hello everyone, welcome back to my channel Education Hub. Today we are going to start the lesson 3 little pigs of NCRT English of class first. Let's start. 3 little pigs Once there were 3 little pigs, Sonu, Monu and Gunu. एक बार 3 छोटे छोटे क्या थे? Pigs. Pigs कौन होते हैं? सुर को कहा जाता है Pigs. जिनका क्या नेम था? Sonu, Monu and Gunu. Sonu lived in a house of straw. जो Sonu का घर था, वो कैसा था? Straw का था. House मतलब होता है, घर. Lived मतलब रहना. Monu lived in a house of sticks. और Monu का घर कैसा था? Stick का बना हुआ. Stick डंडे को बोलते हैं, चोटी चोटी जो डंडियां होती हैं, उसका बना हुआ था. One day a big bad wolf came to Sonu's house. एक बार, एक दिन क्या हुआ है? एक बहुत ही बड़ा सा, बुल्फ कौन होते? बेडियों को कहा जाता है. बेडिया आया किसके घर पे? Sonu के घर. He said, I will huff and puff and I will blow your house down. वो कहता है कि मैं बहुत तेजी से फूक मारूंगा और तुम्हारा घर गिरा दूँगा. So he huffed and he puffed and he blew the house down. और वो बहुत तेजी से फूक मारता है और Sonu का जो house है, वो गिर जाता है. Sonu ran to Monu's house. Sonu भाग कर किसके घर चला जाता है? He said, I will huff and puff and I will blow your house down. फिर वहाँ जाके वो Monu के घर जाके कहता है कि मैं बहुत तेजी से फूक मारूंगा और जो तुम्हारा घर है वो गिरा दूँगा. So he huffed and puffed and he blew Monu's house down और उसके बाद वो बहुत तेजी फूक मारता है और Monu का घर भी गिरा देता है. Sonu and Monu ran to Gonu's house. Sonu और Monu बहुत तेजी से दोड़के कहां जाता है फिर? Gonu के घर. The wolf came to Gonu's house. अब जो भेडिया होता है वो किसके घर जाता है? Gonu के घर. He said, I will huff and puff and I will blow your house down. फिर वो कहता है कि मैं बहुत तेजी से फूक मारूंगा और तुमारा घर गिरा दूँगा. So he huffed and he puffed but he could not blow the brick house down. वो बहुत तेजी से फूक मारता है, बहुत बार कोशिश करता है लेकिन वो उसके घर को नहीं गिरा पाता है. It was very strong क्योंकि वो बहुत ही मजबूत होता है. The wolf went away and Sonu, Monu and Gonu lived happily together in the red brick house. Wolf जो भेडिया होता है, वो वहाँ से चला जाता है. Sonu, Monu और Gonu फिर बहुत ही खुशी के साथ एक साथ उस लाल कलर के मजबूत घर में. ब्रेक को हाउस कौन से, जो इट के घर होती है, उसको कहा जाता है, उसके घर में रहने लगते हैं. यह चैप्टर कम्प्लीट होता है आपका, अगर आपको हमारे चैनल यह चैप्टर पसंद आया हो, तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें. Thank you.